हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। और आज का व्यू देखिए मॉर्निंग का, आज कल से भी ज़्यादा कोहरा छाया हुआ है। आज तो बिल्कुल रेलवे ट्रैक भी नहीं दिख रही है। कल रेलवे ट्रैक तो दिख रही थी, आज वो भी नहीं दिख रही है। तो सुबह के सात बजे का व्यू है ये, और आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि कल पूरे दिन में मैंने क्या-क्या काम किए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो आज मैंने, आज मतलब मैंने कल जो है छत पे, ऊपर वाली छत पे काम किया था। पौधों की मिट्टी को चेक कर कर के मैंने पानी दिया। देखिए दो दो तीन तीन दिन में पानी देना पड़ता है और टमाटर के प्लांट की मिट्टी अभी भी सूखी नहीं है तो मैं इनमें पानी नहीं दूंगी, जिसमें नीड है उसी में पानी दूंगी। और ऊपर की पत्तियाँ कुछ सिकुड़ रही हैं तो मैं उन्हें हटा देती हूँ ताकि ये जो प्रॉब्लम है पूरे प्लांट पे ना फैले। तो विंटर में जो है ना प्लांट को हमेशा चेक करके, मिट्टी को चेक करके ही पानी देना चाहिए। इस तरह से देखिए बैगन की पत्तियाँ थोड़ी ढीली ढीली सी लग रही हैं और इसमें फ्रूट भी बन रहा है, तो कहीं इसमें कम पानी की वजह से फ्रूट सिकुड़ ना जाए, इसलिए मैंने इसमें पानी दिया। और हमारे चीकू के प्लांट पे ग्रोथ अच्छी चल रही है, लेकिन इसमें से मुझे अभी तक चीकू नहीं मिले। फ्लावर आते हैं इसमें, चीकू भी बनते हैं, लेकिन वो ड्रॉप हो जाते हैं। और ये देखिए, ये है मैग्नीशियम सल्फेट यानी कि एप्सम सॉल्ट, जो कि हम प्लांट्स पे देते हैं। तो ये कभी-कभी मैं पानी में मिक्स करके पौधों को देती हूँ, तो इससे जो पौधों की ग्रोथ है वो बूस्ट हो जाती है। तो इसे भी हम एक लीटर पानी में जैसे एक डेढ़ चम्मच मिक्स किया और फिर दे दिया। तो यहाँ पे मैं कुछ प्लांट्स को जिनको पानी की नीड थी उन्हें मैंने पानी दिया। अक्सर क्या होता है, छोटे पॉट्स में पानी जल्दी सूखता है और जो बड़े-बड़े पॉट्स होते हैं उनमें फिर पानी हमें ज़्यादा गैप में देना पड़ता है। यहाँ पे हमारे चने बन रहे हैं, देखिए अच्छे लग रहे हैं ना। और यहाँ पे है मूलियाँ, तो मूलियों में भी मैं पानी दे रही हूँ क्योंकि इनकी मिट्टी जो है सख्त नहीं होनी चाहिए, सख्त हो जाएगी तो फिर नीचे ग्रोथ नहीं हो पाएगी। तो इस तरह से मैंने कल पानी देने का काम किया ऊपर वाली छत पे। और मैंने जो पैकेट्स में मूलियाँ लगाई थी तो कुछ मूलियाँ भी मैंने दिखा निकाली है, वो मैं आपको दिखाती हूँ कि उनकी ग्रोथ कैसी आई है। तो ये देखिए, इतने से पैकेट में मूली जो मैंने निकाली उसका साइज़ काफ़ी सही लगा मुझे, बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा कि इसमें मुझे नहीं ग्रो करनी चाहिए थी। देखिए, तो अगर हमारे पास जगह नहीं है, मिट्टी कम है, तो हम थोड़ी सी जगह में अपनी मूली उगाने का शौक़ पूरा कर सकते हैं। तो काफ़ी सारी मैंने मूलियाँ हार्वेस्ट करी थी और इस साल मैंने मूलियाँ काफ़ी अच्छी हार्वेस्ट करी हैं। मूली के साथ मैंने थोड़ा धनिया भी हार्वेस्ट किया था। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।